नुश्वेडिनाइन इंडिया और महूं साक्षी आपके साथ नुश्वेडिनाइन इंडिया की ओर से हमारी तबाम महिला दर्शको को नारी दिवस की हारतिक बदायां इसी के साथ रु've करते हैं आपि की ताजाग ख़परों की ओर भगवान के चित लगाकर सामान बेचने पर की प्रतिबन की मांग इंदौर हाई कोड खंडपीट में लगी जन हिती आचिका इंदौर में हर्शुरलास के साथ मनाया गया महिला दिवस अलग-अलग जगा पे हुए सांस कतिकायज है इंदौर के चंदर नगल ठाना शेट में मासूम बच्ची से ठेचार करने वाले आरूपी का पुल से निकाला ज़ूँस भगवान की तस्वीर अपने प्रोड़क्ट पर चस्पा कर उससे लाव लेने वाले व्यापारियों के लिए अच्छी खबर नहीं है क्योंकि दौर हाई कोट खंड़ पीट में एक जनहित याचिका लगी है जिसमें भगवान के चित्र लगाकर अपने सावान को बेशे पर प्रदीबन की मांग की गई है दरसल भगवान के चित्र लगे इस प्रड़क्ट का इस्तमाल होने की बाद उन तस्वीर लगे चित्रों को कच्छे के डब्बे में फेके जाने सहीद अन्य तरे से उसका अपमान होता है इस कारण प्रतीबन लगाने की मांग की गई है याचिका में बताया गया है कि प्रड़क्ट पर हिंदू देवी देवताओं के फोटो लगाये जाते हैं जो की इस्तमाल कर फेक दिये जाते हैं इस पर रोक लगाने की मांग की गई है विर रपोर्ट, नियूज 29, इंडिया बहुआन को पुझने करते हैं, कुछ लोग उसे व्यापार का तरीका इस्तमाल कर रहे है महिला दिवस का दिन पूरे देश में हर्शुलास के साथ मनाय जा रहा है इन दोर में भी महिलाओं द्वारा अलग-अलग जगा परस्तांस के दिकारिक रमायजिन किये गए जहां महिला सर्शक्तिकरन को लेकर महिलाओं ने अपनी राय एक दूसे के साथ साज़ा की विश्वा अपनी उन्नती पतपर है, वहीं भारत देश में भी महिलाओं को लेकर लोगों की सोच में लगातार बदलावा रहा है अब महिला शियो सक्तिकरन की और बढ़ रही है और देश में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला कर चल रही है इस मौके पर जन्विकास सुसाइटी के तत्वधार में महिलाओं को समान किया गया इस दोरान महिलाओं ने सांसकती कारिक्रम में नित्र की प्रस्तूतियां भी दी बिर रपोर्ट नियस्वेंटराइंग इंडिया इंदोर के चंदन नगर थाना शेतर में एक नाबालिक बच्ची के साथ छेड़शार करने का मामला सामने आया है बच्ची की माने थाने में शिकायत दर्च करवाई थी महिला व्यास नगर में रहती है और उनकी बच्ची घर के बाहर खेल रही थी इसी दोरान पडोस में रहने वाला बबलू पिता चगन गुजराती उनकी बेटी को सेव परमल खिलाने के बहाने अपने घर में ले गया और उसके साथ अश्लील हरकते करने लगा इसी दोरान बच्ची के शोर शराबे की आवाद सुनकर मा घर की तरफ दोड़ी तो देखा कि युवक उसके साथ छेड़शार कर रहा था भीड को जमा देख आरोपी बच्ची को छोड़ कर वहाँ से भाग निकला पुलिस ने ततपरता दिखाते हुए चंदी घंटों में आरोपी को गिरफतार कर लिया पुलिस ने जब आरोपी से सक्ती से पूश्टाच की तो उसने अपना गुना कबूल किया बिर रिपोर्ट न्यू स्वेंडिनाइन इंडिया पुलिस करने के बाद ततकाली टीम को मौके बहच के आरोपी को इसमें पकड़ाया गया है इन दोर में आज इंतराश्टी महिला दिवस के मौके पर DRP लाइन में परिचर्चा का आयजन किया गया इस मौके पर बड़ी संख्या में महिला पुलिस कर्मी परिवार की महिलाएं शामिल हुई आज अंतराश्टी महिला दिवसे इस मौके पर डियार पी लाइन में महिलाओं के प्रती सवेदन शीलता परिचर्चा का आजन किया गया मौकियातिती के रूपमें दोर एससपी रूची वर्धन में शुपस्ष्य रही वहीं बड़ी संख्या में पुलिस परिवार की महिलाएं भी शामिल हुई इस दौराण महिला पुलिस कर्मीयों को एससपी मिश्य ने फूल दे कर समानित दिखिया इस मौके पर SSP ने बताया कि महिलाएं और बच्चियों से अपील की गई है कि अपने साथ हो रहे किसी भी प्रकार की छेड़ खानी को बरदाश्ट ना करे खोल कर पुलिस के पास पहुँचे पुलिस आरोपियों पर तुरन करवा ही करेगी बिर रपोर्ट न्यूस 29 इंडिया कि अपनियाय का प्रथिकार कर सकें एक अपराजियों को सजा दिला सकें मेयाय करने करने कि कहीं भी किसी बच्ची रसाथ इसी कि वेदित है सब्सक्राईció बच्ची से देंन किसी भी उन्यूस को गこの दायरे है दो बिलकुल in inhibर साहार को है वो अपने घड से भी 100 नमबर को कॉल कर सकती हैं उनके साथ यदि कोई अपराद हो रहा है तुसे रिपोर्ट कर सकती हैं और पुलिस पुरी मुस्तादी से पुरी सजक्ता से उनके साथ में हैं ऐसे गुंडे और अपराधियों के खिलाफ हम लगातार कारवाई करते हैं आगे पर मौजूद गाड ने फाइर ब्रिकेट को सूचना दी मौके पर पहुंची दमकल ने बड़ी मशक्त के बाद आग पर गाबू पाया आग बेस्मेंट सेट स्टोरूम में शॉर्ट सरकिट की वज़े से लगी थी यहां से धुआ कमरों में गुसा तो अंदर ठहरे 23 लोग नहीं हुई है बिरोपोर्ट न्यूज 29 इंडिया अभी की खपरों में फिलाल इतना ही लगाटार खपरों के लिए न्यूज 29 इंडिया के साथ एक देश सारी पर देश